इंए देखिए आज़का हम टॉपिक सटार्ट करने जा हुए वॉयर डॉपिक का नाम नहीं मूय है डॉपिक्छाथ िसको रीट करें जैसे मैंने बोला मुझे इस data की एरिये को न रिकाम दाटा लिखा यह 8 कितना आपका ए 11 के 11-18 यह मैं 11 पे गया अब Вас कोई डाल दा दा दी यहां वाल नाल दी मुझे इसका सम औरना है तो मैं इसे ऐरिया को से लैक नहीं करूंगा मैं सं करने के लिए मैं सम और एरिया नहीं से लैक्त करऊंगा मैं सिंपल डाटा लिख दूँगा और वो मुझे पूरा इरिया जिन रिदे यह कहा किलता आपका फाइल मेनें नेम मेनेजर आप लोग यहां से भी नेम डिफाइंड कर सकते हैं या फार्मूला बार में जाके नेम मेनेजर के अंदर भी आप जाके नेम को डिफाइंड कर सकते हैं जो आप लोग वहां से बनाते हो वो लेडी यहां पाता है इसका कोई और बैनिफिट है या और जगह हम य बार बार पैमेंट करूंगा तो हम लोग EMI निकालते हैं इसी मंतली इंस्टोल में तो हम लोग क्या करते हैं पी एमटी का फार्मूला रगाते हैं रेट दिवाइड बाइड बादा मंत डिवाइड बाइड वाइड और प्रेजंट वैलू इतना तो मेरी इमाई कितनी मंत की है 16,123 और अगर मैंने 14 महीं ने किया 14 मंत की बता करने हैं तो कितनी होगी तो हम लोग इंटू इस करते हैं तो हमें रिजल्ट मिलता है लेकिन सब्सक्राइड करो आप अपनी कंपनी में कांपनी में काम कर रहे हैं वहाँ पर जो बंदे एक्सल पर काम करत तो सिम्ल सबसे पहले आप क्या करो इस फार्मूले इस डाटा को fix कर जैसे b2 आगे b3 नहां मन जाए कर दो इसको ilupi कर दो इस फार्मूले को कॉपी करो Two formula copy हो गया then कहां जाओ फाइल मैनेजर में जाओ यहां से नू में आओ और एक नाम रखओ पि-इम-te न्यू वार्मूले का नाम गया है यू और इस फार्मूले को कंट्रोल वी करें क्या करदो आप लोग पेस्ट हो गया पेस्ट हदो कर दो जो भी उसकी हो यहाँ पर डाल देंगे मैंने बूला मंत हमारा कॉंसार्ट इंड वैल्यू कितनी आएगी तो क्या करें सिंबल पीम्टी लगाएगा यह उपर वाला और किसे स्लेक्ट करड़ेगा इसके साथ इंटू करड़ेगा आगया सिंपल हो गया उसके लिए कहीं भी खड़ा हो तो यह कर सकता है जैसी मैं पीम्टी लिखता हूं वो मेरा फार्मूला कॉल हो गया तो यह बहुत ज्यादा बैनिफिशल होता है कभी-कभी अब आपको एक बार बनाकर रख दिया अब असकुछ नहीं करना उसको हमेशा कहना है क कि तो अपने से आगे वाले वाले का इंटू कर ले वो तेरा रिजल्ट अपने आप दे देगा तो बहुत एजी होता है फाइल मेनेजर देन नैक्स एक्जांपल सार मुझे डाटा को फ्रीज करना जरूरी था यह मैं डाटा को बिना फ्रीज करें भी काम कर सकता हूं डाट लिए के एक एक्जांपल हमने यह सिख एक एक एक्जांपल हमारे पास और आता है नेम मेनेजर का मुझे यहां पर क्या करना है मुझे कंडिशन देनी है कंडिशन क्या देनी है कि मुझे ऐसा फार्मूला बनाना है कि अगर वाल्यू 0-40 के बीच में आए तो उसको 10 रुप सर मुझे कैसा करो मुझे एक ऐसा फार्मूला लेकि बात वही आगे कि सामने वाला जानगार नहीं है फार्मूला इसको बना के दें तो हम लोग क्या करेंगे हम बोलेंगे इफ और इसमें डाटा फिक्स नहीं करेंगे इफ अगर यह वैल्लू कितनी लैस देन इक्वल टू कितनी आपकी 40 है तो क्या दिखाओ मुझे 10 रुपे यह नहीं तो कॉमा इफ अगर यह वैल्लू less than equal to 80 है तो कितना दिखाओ मुझे 20 रुपे इफ अगर यह वैल्लू less than equal to कितनी है 100 तो मुझे क्या दिखाओ कितना 30 हां है अंडर से सोटा फिर वो क्राइटिर पहले देखेगा एक टू चाली से नीचे है उसके साथ चलेगा और फिर एक ओर इफ लगा इफ अगर यह वैलू इस ग्रेटर देन आ गया इस फार्मूले को नीचे ट्रैग करा और डीके डाउन कर दिया आगे पार्मूले को सकोई उसको ऑन वाइन आई डॉह ई logo कोपी करें और कहां जाओंगा आया लुओ और यहां बैर जो भी आपको नाम रखना याप यहां पर लुड़े कि आप इंडानी क्योंकि मुझे नीडिख रहे दूसे हैं फार्मूला और इस फार्मूला की जगा मैं क्या कर दूंगा एक नया फार्मूला कंट्रॉल भी करके पेस्ट कर दूंगा लेकिन फ्रीज नहीं करूंगा फिर इच क्यों नहीं करूंगा हाँ आप देखो अभी जरूरी नहीं में डाटा यहां पर है कलको मैं डाटा यहां पर हो तो कंट्रोल भी पर मैं क्या लगा दूंगो इफ फार्मूला बस खाली आया हो इफ ने मेनेजर में जाते हैं हमने बनाया है नहीं है और उसको कंट्रोल भी करके अब देखो कंट्रोल भी होई नहीं रहा है यहीं रीजन होगा इसको कॉपी अब इस फार्मूले को दुबारा कॉपी करो आप लोग कॉपी कंट्रोल सी देन यहां गए अगर नहीं मेनेजर की शॉर्टकट की जानी है तो कंट्रोल के साथ एफ 3 दबाद हो तो आपका नेम मेंजर उपन हो जाता है इंटर मारो और यहां पन रख दो इफ फोर मूला और यहां पर कंट्रोल भी करके उस फार्मूले को किया करते हूँ आप लोग पेस करतो और किस पर किलिक करतों सेप बटन पर फार्मूला एड हो गया अब यह वेसिए रहा है कि इस नाम से फार्मूला नहीं बन सकता इफ आगया बस मैं कुछ नहीं करूँगा इफ कौन सा अपर वाला आगया दस सर इसे 10 कैसे ले लिया क्योंकि मैंने इसको बोला अपने से पहले वाली वालू का टोटल निकालो वह अपने से पहले देखो मैं 101 करूं कितना हो जाएगा इंटरम आरा यह अच्छा देखो अभी भी इह दिक्कार आगी ना आकशे लिंक हो रहा है तो देखो डाटा फिरीज हो गे जब की मेरा गलत हो जाएगा फिरीज मत करना जो शाल कर के डोलर के सान लगे होंगे तो वो A2 से link है ना इससे sheet के A2 से link है लिए को बता भी रहा है किस से link है वो A2 से है यही reason है किलियर है अगर आपको इससे link करना है तो आपको ना फिर formula को track down करना बढ़ है कंट्रोला है नहीं है इससे link हो गया एट्टू की जगह है, वो ड्रेप डान होला कॉन सब्सक्राइगा, तो आफ फ्रीज करके कर लिए, नेम मेनेजर में तीसरे टोपिक आता है, यही सिंपल वही चीज़े जो नेम मेनेजर बता रहा हूं, बस किया रखना नेम मेनेजर किस लिए करते हैं, नाम को मेनेज करने के कान अब मनेज लिए जगह यूस कहा होता है, सबसे जादा एक बहुत जगा होता है, जैसे मुझे यह उपर यह पता करना है चैसली पहला है, rodz, जैसे मैं यह नो look लग जाए उ Bluetooth क लाटब को में बता दिए डाता में है या नहिए, अगर है तो राइड कलर से आजा है, नही ह मतलब इस data में विलाश हैगा यहां मैं करता हूँ पहले इस पर conditional formatting लगी हुई है मैं conditional formatting को delete कर देता हूँ कोई conditional formatting नहीं ही लगी हुई है ठीक है मैं चाहता हूँ कि अगर कोई word इसके अंदर repeated है तो वो red color से आज़ा है तो सब repeated कैसे पता चलता है तो हमारे पास कौन सा फार्मूला होता है count if का if का criteria range में हमने sheet पे गए हमने बोला इस sheet में से किसको ढूणना है जो नाम में का लिखूँ इस पे जैसी आप इस पे enter मारेंगे message कितना आ गया one आ गया आपका one बन आ गया अभिलाज इस डाटा में एक बार है लेकिन उस sheet में डाटा अभिलाज तो काफी बार था था नहीं था दुआ लगाते हम लोग count if range में हम यह जितेंगे कौन सा sheet number this आ गया कॉमा criteria management में तीस पे गए तीसरे पे गए enter मारा और enter करा देखो नहीं यहां पर एक बार नहीं एक ही बार था है दो तू बार टीक है हो गया आगी है मैं चाहता हूँ इसको color हो जाए तो हम लोग क्या करेंगे अब इतना लंबा फार्मिल हो तो हम लगा है सकते हैं तो हम लोग क्या करते हैं इस पूरे फार्मिलो क्या कर लेंगे copy कर लेंगे copy कर लेंगे कहां पर इस कर देंगे conditional formatting पे और candlesticks में डाल के color कर बालेंगे देख आ गे new पर गे और okay मैंने बोला कि अगर ये का total कितना आता है greater than one आता है कितना आता है greater than one आता है तो वो किस color में हो जाए वो फिर green color में है कौन से color में हो जाए वो green color में मैं गया फाइल में और मैंने क्या बोल दिया गरीन कलर अब देखो क्या मैसेज आ गया मैसेज आ रहा है यू करेक्ट यूज रिफरेंस तू अदर वर्क शीट तू वर्क बुक फोर दा कंडिशनल फॉर्मेटिंग क्राइटेरिया मतलब इसके कहने का मतलब है कि अगर आप कंडिशनल फॉर्मेटिंग को यूज कर रहे हो तो आप दूसरी शीट का क्राइटेरिया नहीं ले सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं दूसरी शीट का क्राइटेरिया नहीं ले सकते हैं लेकि सर ये तो मुझे करना है फिर कैसे करें तो आप इस काम को करने के लिए क्या करोगे नेम मेनिजर बना लोगे इसलिए नेम मेनिजर को बहुत ज़्यादा यूजता है कभी-कभी ऐसी जगह होता है जहाँ आपका फार्मूला पर्फॉर्म नहीं करता है तो वो कंदिशन नहीं लेता अब इस फार्मूले को मुझे यूज़ करना है लेकिन मैंने इस फार्मूले को डिलीट कर दिया और मैंने किस के अंदर जाके यूज़ करा मैं गया फार्मूला के अंदर नेम मेनेजर के अंदर न्यू फार्मूला पे गया और एक फार्मूला का ना बना दिया चेक ठीक है और मैंने उस फार्मूले को control भी करके copy कर लिया हो गया और मैंने क्या अगर दिया save हो गया और बस मैं culture को यहां रखूँगा यहां जाओँगा कहां पर workbook में condition formatting पर new पर conditional and then यहां पर लगाओँगा if बोलूँगा if अगर check is greater than कितना है one greater than one है तो क्या दिखा दे मुझे green करा आगे green इस आटा में भी अभिलाश एक ही बार होगा शायद मैं कोई और नाम में लख्की लिख देदा हूँ उनमें अभिलाश दो बाली अभिलाश तो क्या हमने कंडिशनल फॉर्मेटिंग देते हैं यहां पर जो हमने फार वो रिफ्रेंस बनाए उसको तो गलत नहीं लिख दी हमने इसके पीछे यलो लगा हुआ है ना पहले यलो को हटा देते हैं नो कलर करते हैं नो कलर देबाला कंडिशनल फॉर्मेंटिंग में जाते हैं नेम मेनेजर के अंदर यहां से कंडिशनल अटाते हैं पाइल गंदग है इंटर चेक अच्छा वो अपने से पहले वाली वाल्यू को कलर कर रहा है अगर नाम में मैं यहां पर एक पलस कर दूँ शायद सी रभू करें देखां अगर मैं यहां कुछ डालू बिलाश न होगिया मतलब वो A2 को कलर करेगा किस को करेगा 24 कि फार्मुले में बोला मूब भी था मैरे क्या बोला वो था फार्मुले में मैं A2 को मुझे यहां पर उस वट को कलर करने है रिखा विलाज कलर हो गया ना किलिए रहे मैं अब लख्की लिखूं लख्की उस नाम में था ना हुआ कलर क्यों नहीं हुआ यह भी लिखना बढ़ देख नहीं तो फिर ऐसा फार्मूला हमने बनाया एक ऐसा करना जाए रहा कि इसको ही कलर करें चलो आप अगर आपको प्राब्लम हो रही है तो अब जहां आपने एक टू दिया हुआ है चेक फार्मूले में यहां आपने एक टू दिया हुआ है इसको क्या कल दो आप हम लोग खड़े कहां पर हम लोग एक पर खड़े हैं कि दुबार बना कोई लेखा मैंने मैंने लिखा नेम वह मैंने यहां बलगाया काउंट इफ का फार्म मैं बलगा काउंट इफ ठीक है अपने से पहले वाले हुआ अब मैं खड़ा सी पे हूं तो अपने से दू आगे जाए इस पे कॉमा रेंज तो हमारी तो वही थी ना र कि राइटेरिया जो लग्की यहां लिखा हुआ है आगे एटू और कॉमा थी आगया अब कलसर को इस फार्मूले को कॉपी करो जब आप नेम मेनेजर बनाओगे ना तो आपका कलसर यहीं होना चाहिए ठीक है कितना आगे 30 आगया 30 आगया उसके बाद नेम मेनेजर में जाओ यहां पर जाओ और यहां ठाइप कर दो आगया और इसको क्या कलता आप लोग हो गया उसके बाद देखो क्या फार्मूला था हमारा चेक लग्की कोई बनाया है अच्छा अब कहा जाओ इस कलसर को यहां रखो फिर हम में आपर कंडिशनल में नियू फार्मूला में यूस फार्मूला में और क्या लगाओ इक्वल लग्की इस गिरेटर देन कितना है वन तो कौन सा कलर हो जाए रट कलर हो जाए जिससे पदा चले डूबलिकेट है हो गया रेट देखो मैं सुमेद लिखूं ठीक है ये है कुछ भी डाल दो जीद रोशन रोशन है लेकिन मैं उख जैन नहीं है जिस जगा यूज होता है अब चलते हमारे पास नेक्ट जो फार्मूला की का्टेगरी आती है वो फार्मूला में हमारे पास आता है tressy precedent precedent क्या करता है ये आपको ऑन्टीन निकाल हो तो उधारन होता है कि मुझे ही पता करना है कि show link कि किसकी link है ये to किसकी link है तो मैं क्या करूँको एस button पर click करूँआ जैसी click Ak teaches मुझे बना देगा एटू किसके link है तो और है two keep bangisya link है उपका एटू कुसे link है डिलिट खरनी यह देडर चले रिक दिलिट करने जान्य जांड दिला कि यह इडिलीट रिखे लना गारू गाता हमारी से से दूसरा हमारे पास हे कहता है डिपेंडेंट होता है जिसे मुझे पतां करना ही कौन किसरे डिपेंडेंट है अब जैसे मैं इहां गया मुझे बता करना है ये तो किस्ते हैइं तो इस ऐस्मोर्ण बदु सबस्क्राइब आपक्राइब। है अब लाटर को डिलीट करूंगा तो सभी में एरर आजाएगी इस आपके काम मतलब इस वर्ट को क्लिक करो तो आपको बता देगा किस दिलिंग है यह इसमें से लिंक है थीकैं है से ऐसे हैं मैं हैंसी आनिक हैं से फकूपार मूलो के करता है जहां जा मैक्सिमं पारमूला लगा हो ना वहा उह बिखे करें बड़ार कुए जा करो शौ्ट करो आफ फार्मुला वे किस ना जाइए कि्सें ना यहां अद बाते गा है को आप पजब से खटादों के शो करो तो जांट अब वैलू नहीं शो करेंगा आपको फार्मूले शो करेका और शो फार्मुलेस पोटा दो नॉर्मल वैल्मू होजाईगी है क्लिए रहें डैन एरर चेकिंग क्या होती है मुझे पता करना है डाटा मैं और कहां पर तो कहीं तरीकित होती है एक होती है कौमा लगा दो और आपने 50 लिख दिया अभी क्या बनगे आपका नमबर टैक्स बनगे यह भी एक तरह की क्या होती है अब मुझे पता करना है मैं कलसर नहां पर मैं कहां गया एरर चेक्स जैसी क्लिक करा और आट करूंगा तो मेरा कलसर मही ले जाएगा कहां पर एरर है यहां पर आई 21 पेरर कितनी नंबर पर 50 अगर आप कनवर्ट नंबर करोगे तो वो किस में करने हो जाएगा आपका नंबर में और भी आपकी हुआ हो जाएगी लिए रहे आभूलेट फार्मूला क्या करता है इस थेप बताता है कि फार्मूला किस तरीके से पर्फॉर्म करता है & then most important वाट आता है हमारे पास क्या रिखा है वाज वेंडों क्या रिखा वब हां आपका वाज विंडों क्या होती है और ये अकांटिंग लाइन ने बहुत लोग यूज करते हैं क्या करते हैं अकांटिंग वाले इसको आप सारे बैंक रॉक ट्रेशन होते हिंता हुआ होता किया जब हमें डाटा नहीं मिलता तो हम कब और गल्ति सम्पर सप्प्रकलर हो जाएं लेकिन हमें क्या करना प्रोटा हमें कलर ढूंडने पड़ते हैं कहां पर हमारे सारे कलर हैं उसमें दिक्कत होती है मैं कैसी विंडो बनाना चाहता हूं कि जो मेरे एरर को catch कर लें तो हम लोग कहां जाते हैं formula पर आते हैं फिर हम लोग कहां जाते हैं watch विंडो पर और हम जाते है add window जैसी करा तो उसने पूझे यह आपकी error है मैंने का हाँ यह error है ok करा और जैसी add करूँगा क्या बनगे मेरी एरर बनगे d6 value metade to क्या मेरी error है यहाँ पर गया इस पर click करा ok करा मेरी error बन गए इस पर गया tick करा ok करा बन गए error मेरी यह गलती है tick करा ok करा और बन गए error होगी 5-5 error आगे किसी ने कहा कि चलो मुझे इन error को दिखाओ अब मेरे senior आए उन्हें का बता कौन कौन सी error है तो मुझे ढूनना नहीं पड़ेगा मैं कहां जाँगा हाली watch window पर जाँगा मैं कहां सर एक तो आपका इस पर error जैसे इंटर मार मेरा कल सर्मा पूच जाएगा एक इस पर error है मेरा कल सर्मा जाएगा ठीक है यह error बात में सब्स्थ ठीक होगे तो मैं ऐसे कहां करता हूँगा delete delete हो जाएगा मुझे इस पर जाना है इस पर गया delete हो गया इस पर गया delete हो गया तो यह reconciliation की time बहुत जादा आपको use करेगा आप हमेश्चा याद रखना है कि watch window का काम होता है वह value को store करके रख लेता है जब आपके यह error ठीक हो जाए तो आप बहुत जाटा को delete भी कर सकते है then आपके बस most important आता है calculation mode यहाँ आपको आखरी में लिखा है calculation आप जानते है एक्सल में दो तरीक करें एक तो manually calculation होती है दूसरी automatic होती है जैसे अभी मैंने क्या लिखा मैंने यहां लिखा 50 plus 30 कितना हो जाएगा 50 plus 30 80 हो जाए कितना हो जाएगा आपका 50 plus 30 suppose करो यह formula बहुत blendी होता और यह 50-60 column हो से link होता तो जब भी हम लोग किसी formula में update करते हैं उस सारी sheet को calculation करता है हमारा दो मिनट तीन मिनट एक मिनट वेस्ट करना परता है हमें वेट करना परता है कि पहले formula run हो जाए performance आ जाए दिन हम आगे काम करें लेकिन हम लोग क्या करते हैं हम जानते हैं कि हमारा काम सही है हम जो कर रहे हैं लेकिन formula calculation करता है बहुत जादा time consume होता तो हम लोग क्या करते हैं उस formula को wait कर वाते हैं कि जब हम किसी काम में busy हो तुम run हो जाना तो हम लोग क्या करते हैं उसको calculation मेट में जाके क्या बोलता है manuali क्या क्या करते है manuali हम जो कम हम यह 60 का 20 लेको कोई change नहीं हो रहा हो रहा है नहीं होरा क्यों क्योंकि अभी मैनवली मौट पर हैं कुछ नहीं को सकता है तो वापस पर जाके जैसे आटमेटिक करोगे फार्मूला ठीक हो जाएगा है तो हम लोग करते हैं जिसे हमारी शीट है बहुत बड़ी कुस्थ नहीं होती है ना बहुत जादा टाइम लेके चल्ती खुलने में इती बंदोने में पढ़ने मींन लगता है और एक खार मुले पर इंटर मारें तो बहुत जाए पन्दा बंदा मिट लग जाते हैं की बार में तो उसकांस बचने के लिए न हम लोग calculation mode को क्या कर देते है manual और फिर बाद में automatic कर लेते है ऐसी आपकी calculation ना होता है calculation sheet होता है दोनों का यही काम होता है ठीक है आपने का calculation sheet पर कुछ भी नहीं होता है ठीक है कि मतलब यह आपका manual था आपने का मुझे भी calculation करें तो आप calculation now पर क्लिक करेंगे तब आपका perform कर देगा ठीक है यह आपका आज का topic दा जिस topic में हमने फार्मूला और रिटिंग सेखी और ने मेंजर या ने डिफाइंड करना सीखाँ मैं बता दूं ने मेंजर आप यहां से भी कर सकते हैं किसी area को select करके आप address बार में जाकर यहां से भी कर सकत जे झाल यहां से भी कर सकते हैं